आज हम देखेंगे आंकड़ों के वर्गीकरण और आयत चित्र से जुड़ी मिथ्या धारणा और साधारण गलती। मिथ्या धारणा एक, दर्शाई गई बारंबारता बंटन सारणी यानी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में प्रेक्षण यानी ऑब्जर्वेशन 30 कौन से वर्ग अंतराल यानी class इंटरवल में सम्मिलित होगा। बारंबारता बंटन सारणी में बच्चे उन प्रेक्षणों को जो उभयनिष्ठ नहीं हैं, आसानी से वर्गीकृत करते हैं। लेकिन जब उनके सामने एक ऐसा प्रेक्षण आता है जो दो वर्ग अंतरालों में उभयनिष्ठ है, तो वे इसे वर्गीकृत नहीं कर पाते। जैसे यहाँ अगर 30 को वर्गीकृत करना है तो बच्चे सोच में पड़ जाते हैं कि इसे वर्ग अंतराल 20 से 30 में रखें या 30 से 40 में। ऐसे में कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि इसे छोटे वर्ग अंतराल में रखा जाता है, इसलिए वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। इस स्थिति से बचने के लिए हम एक नियम अपनाते हैं कि उभयनिष्ठ प्रेक्षणों को उच्चतर वर्ग अंतराल यानी अपर class इंटरवल में प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे यहाँ हम 30 को उच्चतर वर्ग अंतराल 30 से 40 में रखेंगे, न कि 20 से 30 में। इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। गलती एक, अगर बच्चों को पूछा जाए कि दिए गए प्रेक्षणों में दो की बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी ज्ञात कीजिए, तो कुछ बच्चे बारंबारता के अर्थ को नहीं समझ पाते, इसलिए वे इस सवाल का जवाब नहीं दे पाते। प्रेक्षणों के समूह में कोई प्रेक्षण जितनी बार आता है, उसे उस प्रेक्षण की बारंबारता कहते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि प्रेक्षण दो दिए गए संख्याओं के समूह में कुल छह बार आया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि दो की बारंबारता छह है। तो आज हमने देखी आंकड़ों के वर्गीकरण और आयत चित्र से जुड़ी मिथ्या धारणा और साधारण गलती।